दोस्तों, अगर आप भी Rohit Sharma को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी और कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मुंबई इंडियंस को मिली हैदराबाद के खिलाफ शर्मनाक हार के बाद Hardik Pandya पर फूटा नीता अंबानी और मुकेश अंबानी का गुस्सा, सुना दी बीच मैदान में ही जमकर खरी खोटी, कप्तानी छीनने को कर दिया ऐलान। तो आखिर क्यों गुस्से से आग बबूला हुए नीता और मुकेश अंबानी? कैसे हैदराबाद ने खड़ा कर दिया मुंबई के सामने आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर? कैसे मुंबई के खिलाड़ी अंत तक लड़ने के बाद भी हार गए? कैसे हार्दिक पर गिरी अंबानी के गुस्से की गाज? क्या कुछ हार के बाद नीता अंबानी और मुकेश अंबानी ने Hardik Pandya को फटकार लगाते हुए दिया बयान, ये हम आपको जरूर सुनाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, कौन होना चाहिए मुंबई इंडियंस का कप्तान, Hardik Pandya या फिर Rohit Sharma? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, आईपीएल का सबसे ज्यादा दिल दहला देने वाला मुकाबला मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया। आपको बता दें, इस मुकाबले में आईपीएल का पूरा इतिहास पलट गया। मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों की जमकर कुटाई करते हुए हैदराबाद के बल्लेबाजों ने अब तक के आईपीएल के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया। मुंबई के सभी गेंदबाजों की इस मैच में हुई जमकर कुटाई। मुंबई इंडियंस ने टॉस जीतने के बाद हैदराबाद को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया था। यही फैसला Hardik Pandya को अब कभी नहीं भूलेगा, क्योंकि ओपनर जोड़ी ने मिलकर Piyush Chawla से लेकर Jasprit Bumrah, Hardik Pandya, कॉटेज और मफाफा जैसे गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा दी। टीम के सबसे खतरनाक बल्लेबाज Travis Head ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए मुंबई के गेंदबाजों की जमकर धज्जियां उड़ाई और केवल 24 गेंदों में 3 गगनचुंबी छक्के और 9 चौके की मदद से बासठ रन ठोके। वहीं हेड के बाद Abhishek Sharma ने अपने बल्ले का प्रचंड रूप दिखाया और 23 गेंदों का सामना करते हुए 7 गगनचुंबी छक्के और 3 चौके की मदद से तिरसठ रन ठोक डाले। इसके बाद भी हैदराबाद के बल्लेबाज रुकने का नाम नहीं लिए। Heinrich Klaasen और Aiden Markram ने मिलकर तो मैच का पूरा इतिहास ही पलट दिया। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर 100 रनों के पार्टनरशिप करते हुए आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर 20 ओवर में दो सौ सतहत्तर रन 3 विकेट के नुकसान पर खड़ा कर दिया। Heinrich Klaasen ने 34 गेंदों का सामना करते हुए 7 गगनचुंबी छक्के और 4 चौके की मदद से 80 रन ठोके। तो वहीं Aiden Markram ने 28 गेंदों का सामना करते हुए 42 रनों की पारी खेली और अपनी टीम के स्कोर को यहां तक पहुंचाया। वहीं मुंबई के लिए यह लक्ष्य हासिल करना इतना आसान नहीं होने वाला था। ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर Rohit और Ishan Kishan आते हैं। ये दोनों बल्लेबाज भी आते ही तांडव मचाना शुरू कर दिए थे। चौके छक्के लगाकर टीम के स्कोर को काफी तेजी से ये आगे बढ़ा रहे थे। देखते ही देखते दोनों ने 50 रनों की साझेदारी पूरी कर ली, लेकिन दोनों बल्लेबाज छाछठ रनों के स्कोर पर पवेलियन चले गए। Tilak Varma ने भी तूफानी बल्लेबाजी की और अर्धशतक ठोका, लेकिन अपनी टीम को जीत नहीं दिला सके। मुंबई हैदराबाद के गेंदबाजों के सामने घुटने टेक चुकी थी और लगातार दूसरी हार पांड्या की कप्तानी में मुंबई को मिल गई थी। इसके बाद स्टेडियम में बैठे मुंबई के दर्शक काफी निराश हो गए थे। वहीं मालकिन नीता अंबानी और मुकेश अंबानी भी मुंबई की हार पर काफी निराश हैं। इनका तो गुस्सा Hardik Pandya पर फूट पड़ा था और फिर अपना गुस्सा Hardik Pandya पर दिखाते हुए उन्होंने दंग कर देने वाला बयान भी दिया। तो चलिए हम आपको बताते हैं नीता अंबानी और मुकेश अंबानी के बयान को।
मुंबई इंडियंस की मालकिन नीता अंबानी अपनी टीम की हार पर नम आंखों से बयान देते हुए कही कि मैं इस हार से काफी निराश हूं। हमने सोचा नहीं था कि इतनी शर्मनाक हार मिलने वाली है। हमारी टीम ने अच्छा प्रदर्शन दिखाया, लेकिन हमारे सामने स्कोर काफी बड़ा था, जिसके कारण हम ये मुकाबला हार गए। इस हार में पांड्या की भी कोई गलती नहीं है। Rohit हमारे टीम के फॉरएवर कैप्टन है, उनकी निगरानी में टीम जरूर रहती है। ये मुकाबला मैं कभी नहीं भूल सकती। मेरे लिए ये आईपीएल इतिहास का सबसे यादगार मैच हो गया है। इस हाल से मेरी आंखें पूरी तरीके से नम हो चुकी थी। ये मेरी टीम है, हम किसी भी हाल में अगला मुकाबला जीतेंगे और इस बार का खिताब जरूर अपने नाम करेंगे और अपने आलोचकों को मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो वहीं नीता अंबानी के पति मुकेश अंबानी ने भी मुंबई की हार पर अपना गुस्सा Hardik Pandya पर कहा कि हमारी टीम ने बेहद ही शर्मनाक प्रदर्शन दिखाया, गेंदबाजों ने तो नाक कटा के रख दी। हमने नहीं सोचा था कि इतनी शर्मनाक हार मिलने वाली है। हार्दिक की कप्तानी मुझे कमजोर नजर आ रही है। Rohit टीम के लिए हमेशा बेहतरीन कप्तानी करते थे और उनकी कप्तानी में मुंबई कई यादगार मैचेस जीते हैं। हमें एक बार फिर Rohit को कप्तान बनाने पर विचार करना चाहिए, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि अगले मैच में अच्छा प्रदर्शन कर किसी भी हाल में मैच को जीतेंगे और इस बार आईपीएल का खिताब भी अपने नाम करेंगे। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरीके से नीता अंबानी और मुकेश अंबानी भी टीम की हार पर निराश हो गए और अपना गुस्सा कप्तान पर ही उतार बैठे। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है मुंबई इंडियंस का कप्तान किसे होना चाहिए, Rohit Sharma या फिर Hardik Pandya? कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।